Welcome to Indian study. तारीख है आज पाँच जनवरी और हम कवर करेंगे पाँच जनवरी के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि चार जनवरी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए, विश्व ब्रेल दिवस हर साल चार जनवरी को मनाया जाता है और ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है। अच्छा, यदि ब्रेल की बात करें तो ब्रेल एक भाषा है जो कि दृष्टिबाधित लोगों के लिए मानी जाती है। ठीक है, चलते हैं आगे की ओर। तो ये एक मैंने आपके लिए फ़ोटो लगा दी जैसे कि आप लोग को याद रहे। और यदि बात करें कि दृष्टिहीनों के लिए वरदान ब्रेल लिपि के जनक कौन है, तो लुइस ब्रेल हैं और इन्हीं का जन्म हुआ था चार जनवरी को। इसी कारण चार जनवरी को क्या मनाया जाता है, ब्रेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उससे पहले संयुक्त राष्ट्र के बारे में बात करेंगे जिसकी स्थापना हुई थी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, मुख्यालय न्यूयॉर्क और एंटोनियो गुटेरस यहाँ के क्या थे, अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, एन ई एस टी की स्थापना कौन करेगा? तो इसका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि विदेश मंत्रालय के द्वारा एन ई एस टी की स्थापना की जाएगी। अच्छा, एन ई एस टी का मतलब क्या है? तो new emerging and strategic technology, ये इसका फुल फॉर्म है। यदि बात की जाए इसका काम क्या रहेगा, तो देखिए अभी अभी सरकार ने फाइव जी नेटवर्क के लिए क्या दे दी है, अनुमति दे दी है। तो उसी की देखभाल करने के लिए विदेश मंत्रालय ये एक विभाग बना रहा है जो कि न्यू टेक्नोलॉजी पर आधारित होगा। अच्छा, यदि बात करें विदेश मंत्रालय की, तो इसकी स्थापना हुई थी दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस में, मुख्यालय नई दिल्ली में और विदेश मंत्री अभी कौन है, सुब्रमण्यम जयशंकर, यानी कि एस जयशंकर विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चीन और पाकिस्तान द्वारा संयुक्त रूप से तैयार किए गए विमान का नाम क्या है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जे एफ सेवनटीन। ये के नहीं, ये जे एफ सेवनटीन थंडर। ये जरूर आपको याद रखना है क्योंकि आपको जे के दे सकता है, जे एल दे सकता है, बस आपको ये थंडर याद रखना है, इससे आपको याद रखना है। तो देखिए ये है जे एफ सेवनटीन थंडर विमान जो कि चीन और पाकिस्तान दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से बनाया गया है। ये एक लड़ाकू विमान है, ठीक है, और इसने जो अपनी पहली उड़ान भरी है वो चीनी शहर चेंगदू में भरी है। कहाँ पर? चेंगडू में भरी है। <clears throat> बात करें चीन की, तो चीन की राजधानी है बीजिंग, राष्ट्रपति शी जिनपिंग और मुद्रा क्या है वहाँ की, रिमिनबी वहाँ की मुद्रा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
उससे पहले बात करेंगे पाकिस्तान की। पाकिस्तान भी इसमें संयुक्त रूप से भागीदार रहा है। तो पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, प्रधानमंत्री इमरान खान, राष्ट्रपति आरिफ अलवी, मुद्रा पाकिस्तानी रुपया। और आपको बता देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी नदी है वो है इंदस नदी, यानी कि सिंधु नदी इसकी सबसे बड़ी नदी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी फतेह करने वाली महिला बनी है। तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि पूनम मालथवा इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए अभी अभी इन्होंने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी फतेह कर ली है। अच्छा, यदि बात की जाए अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो देखिए माउंट विंसन अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी हाइट चार हज़ार नौ सौ सतासी मीटर है। साथ ही साथ यदि बात की जाए पूनम मालथवा की, तो यह है मालवत पूर्णा, ठीक है, ये रही आपको इमेज में, ये अठारह वर्षीय हैं। साथ ही साथ इन्होंने यहाँ से एक रिकॉर्ड बना लिया है। क्या रिकॉर्ड बनाया है कि छह महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटी चढ़ने वाली ये देश की सॉरी पूरे वर्ल्ड की पहली महिला बन गई है, जिसने छह महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ गई हैं। अच्छा, छह महाद्वीप कौन कौन से हैं? तो देखिए Mount Everest, Mount Kilimanjaro, Mount Elbrus, Mount Aconcagua और माउंट कार्सरोज, ठीक है, ये पांच हो गए। और छठवां कौन सा है? अंटार्कटिका। ये छह के छह पर्वत इन्होंने जीत लिए हैं। चलते हैं आगे की ओर। I T T F ranking में किसने प्रथम स्थान हासिल किया है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मानव ठक्कर, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए मानव ठक्कर, इन्होंने अंडर इक्कीस वर्ग में, यानी कि अंडर इक्कीस वर्ग में पुरुष सिंगल में ये स्थान प्राप्त किया है। अच्छा, यदि बात की जाए I T T F यानी कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, ठीक है, और ये ऐसा करने वाले मानव ठक्कर चौथे भारतीय बन गए हैं। इनसे पहले तीन भारतीयों ने और ये कारनामा किया है। उसमें से तीन भारतीय कौन कौन है? तो हरप्रीत देसाई, सौम्यजीत और जी साथियान, ये तीन भारतीय और हैं जिन्होंने ये कारनामा किया है। अच्छा, यदि बात की जाए मानव ठक्कर की, तो ये रहे मानव ठक्कर। अब हम बात करेंगे I T T F की, यानी कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छब्बीस में, मुख्यालय लॉजेन स्विट्जरलैंड में, और अध्यक्ष कौन है? थॉमस बेकट इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
ईरान के नए कमांडर के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि इस्माइल कयानी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जैसा कि आपको पता होगा, ईरान के जो कमांडर थे वो अमेरिकी हमले में मारे जा चुके हैं <clears throat> और उनका नाम क्या था? कासिम सुलेमानी उनका नाम था, जो कि मारे जा चुके हैं। और अब इनकी जगह किसने ले ली है? इस्माइल कयानी ने ले ली है। यदि बात की जाए ईरान की, तो देखिए ईरान की कैपिटल है तेहरान, प्रेसिडेंट है हसन रूहानी और करेंसी क्या है यहाँ की? रियाल यहाँ की करेंसी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ने हैदराबाद में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की नींव रखी है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि रोहित शर्मा इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए रोहित शर्मा ने हैदराबाद में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम साथ के साथ एक प्रशिक्षण केंद्र की भी क्या रखी है? नींव रखी है। और उस स्टेडियम का नाम जो है वो रोहित शर्मा क्रिकेट स्टेडियम रखा जाएगा। और कहाँ पर रखी है? हैदराबाद में रखी है। तो बात करेंगे हैदराबाद यानी कि तेलंगाना राज्य की। तो ये रहा तेलंगाना राज्य, जो कि राजधानी उसकी हैदराबाद है। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव हैं और टी सौंदरराजन वहाँ के राज्यपाल हैं और टी वी राधाकृष्णन उसके मुख्य न्यायाधीश हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। साइबर सेफ वुमेन पहल की शुरुआत किसने की है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि महाराष्ट्र सरकार ने ये शुरुआत की है। बात की जाए साइबर सेफ वुमेन, तो देखिए इसकी शुरुआत तीन जनवरी को की गई है और तीन जनवरी को ही समाज सुधारक सावित्री बाई फूले की जयंती मनाई जाती है और उसी के उपलक्ष्य में ये सेफ वुमेन पहल की शुरुआत की है। अच्छा, सेफ वुमेन में क्या होगा? तो देखिए साइबर जो क्राइम होते हैं वुमेन के खिलाफ, खासकर ये बच्चों के खिलाफ और महिला उत्पीड़न के खिलाफ, उसके लिए ये पहल शुरू की गई है। अच्छा, यदि बात की जाए सावित्रीबाई फूले की, तो ये भारत की पहली महिला शिक्षिका थी। ठीक है, चलते हैं महाराष्ट्र की ओर। महाराष्ट्र को ये मैप में दिखाया गया है, जिसकी राजधानी मुंबई है। राज्य सॉरी मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी हैं, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी और मुख्य न्यायाधीश कौन है? नंदराज जोग वहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसने सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि विजय रूपाणी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी जी ने सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। अच्छा, कहाँ पर किया है? तो गुजरात के शहर अहमदाबाद में ये अनावरण किया गया है।
चलते हैं आगे की ओर। तो ये रही अहमदाबाद में सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा, और पहली तो आपको पता ही होगी कहाँ पर है, तो स्टेच्यू स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। ठीक है, चलते हैं आगे की ओर, यानी कि गुजरात की ओर। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी, राज्यपाल आचार्य देवव्रत, मुख्य न्यायाधीश विक्रमनाथ। और मैप में ये आपको गुजरात दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फेम योजना के तहत कितने ई वी चार्जिंग स्टेशन को स्वीकृति दे दी गई है? तो देखिए ये क्वेश्चन जो है मैंने न्यूज़पेपर में भी सुबह करवाया था, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी कि टू सिक्स थ्री सिक्स इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ई वी का मतलब इलेक्ट्रिकल व्हीकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। अच्छा, फेम योजना क्या थी और इसका फुल फॉर्म क्या है? तो फेम का मतलब होता है faster adoption and manufacturing of electric vehicle. जैसा कि आपको पता है दिन प्रतिदिन पॉल्यूशन की जो मात्रा है वो बढ़ती जा रही है भारत में। इसी कारण जो पॉल्यूशन है उससे निजात पाने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल अपनाने के लिए योजना चलाई गई थी, फेम योजना, जिसको एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में लागू कर दिया गया था। और उसी योजना के तहत ये चार्जिंग स्टेशन बनाए जाएंगे जहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल क्या होंगे, चार्ज होंगे। चलते हैं आगे की ओर, यानी कि कल के प्रश्न की ओर। तो रेलवे बोर्ड के चेयरमैन के रूप में किसे दोबारा नियुक्त किया गया है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या था? ऑप्शन ए, यानी कि विनोद कुमार यादव इसका बिल्कुल सही आंसर था। साथ ही साथ कुछ लोगों ने सिर्फ आंसर देके छोड़ दिया था, तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें। आप लोगों को पूरे रेलवे के बारे में बताना है, जैसे कि रेलवे की स्थापना कब हुई थी, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, रेलवे के रेल मंत्री कौन है और अध्यक्ष कौन है। तो इस प्रकार से आपको आंसर देना है। कुछ लोगों ने हालांकि ऐसे प्रकार से आंसर दिया था, तो वेल डन, आप लोग ऐसा ही करते रहिए। चलते हैं आज के प्रश्न की ओर। वर्ष दो हज़ार बीस को नर्स एंड the midwife वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा किसने की है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही साथ आपको जितनी भी नॉलेज के बारे में पता है वो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। I hope video आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप सबसे गुजारिश है, प्लीज़ ज़्यादा गुजारिश है कि आप लोगों के लिए तीन तीन वीडियो चल रही हैं, तो सभी को आपको क्या करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा। देखिए आप लोगों को लगता है मेरा टाइम ज़्यादा जा रहा है, जबकि आपसे ज़्यादा टाइम मैं दे रहा हूँ। यदि मेरे को आपके लिए वीडियो के क्वेश्चन अच्छे अच्छे लाने तो आपसे ज़्यादा समथिंग एक घंटा से ज़्यादा और ज़्यादा एक वीडियो में मुझे लग जाता है। तो प्लीज़ थोड़ा सा मेरा भी ख्याल रखें और मेरी जो इनपुट दे रहा हूँ मैं हंड्रेड परसेंट, तो आप लोग प्लीज़ आउटपुट हंड्रेड परसेंट दें। कमेंट बॉक्स में जो आंसर है वो तरीके से सलीके से दीजिए करिए। Thank you all of you. जय हिंद, जय भारत।